नवस्कार दोस्तों यादो पलंबर यूटूब चैनल में आप लोगों का स्वाकत है आज जानेंगे कि अपन पिलर को कैसे लगाते हैं ठीक है तो आपसे निमेदन है कि मात्रा 2-3 मिनट का वीडियो होने वाला है तो वीडियो आप फुरा देखिए और इस वीडियो में पिल अब आप देख सकते हैं यह अपना टेबल टॉप इदर बेसिन लगने वाला है ठीक है यानी मार्वल के उपर बेसिन लगने वाला है ठीक है और दीकि अभी क्या होता है ना अक्सर अपुल अभी नया मोडल आ गया है तो अभी तो फिलार अपना पिलर को इस्टेंडर्ड आ रहा है और अग्सेट टेबल टोफी वेसिन का ट्रेंड है ठीक है तो यह हल्ट वाल सब जेक वार कंपनी का फिटिंग है इस बंगले में ठीक है तो आप नीच़े से पिलर कोट टाइट करेंगे तो कभी भी पिलर कोट लगा रहा है इंप अपने को वेसे सभशा रहना चाहिए और नीची महाता है तो इस अग्कर वासर आप नहिंना है कि युष्ण करने है लॉथ देख में देखकर रहा है और उसमें इस कोई दिक्कत नहीं है युष्ण करना है ज़्यादा कम भी ने करनcies है यह तो नल हिलता रहेगा है तो अब है आप दिख सकते हैं दो कि कि अभी इस पुरा टाइट नहीं हुआ है कि टाइट करते हैं उसके बाद आपको दिखाते हैं कैसा दिखता है टाइट होने के बाद ठीक है तो अभी आप देख सकते हैं जो कि पिलर कोग फुरा टाइट करने के बाद आप अभी लॉग पिलर कोग है लॉग बोड़ी इसमें सोट भी आता है ठीक है टेबल टोप क्या होता है अक्सर जो टेबल टोप बेस लाता है तो अपना इंलेट पाइप से लिकेज हो जाता है ठीक है कभी भी अगर inlet pipe लगा रहे हैं आप तो उसके अंदर का वाइसर रहना चाहिए ठीक है तो उसमें leakage नहीं होता है तो अगर pillar cock आप लगा रहे हैं तो जो pillar cock का hole रहता है वो अपने को आठधा हिंची रहता है और जो अपना हो कि एक अपना होटलेट रहता है लो वह सवाइंची का रहता है तो कभी भी ध्यान रहिए रखिए कि अपने कोई जो आरदा इंची के मारने च्छोंकि आरदा इंची में अपना नल का प्वेंट आराम से चला जाता है और जो अपना वेस्ट कपलिंग सत्वा इंची वीडियो अचाहे तो लाइक और चैनल पर न ये तो चैनल को सब्सक्राइब करें भीडियो में